Metropolitan area network, जिसे MAN भी कहते हैं, ये computer networking का इम्पोर्टेंट पार्ट है। तो इस वीडियो में हम समझेंगे इसका अच्छे से मीनिंग, देन इसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस। MAN के अलावा अगर आप LAN, WAN और इन सब में क्या डिफरेंस है इसके बारे में जानना चाहते हैं तो वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, जिसे आप चेक कर सकते हैं। इसके साथ मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इसे सीक्वेंस वाइज अंडरस्टैंड करें। सबसे पहले LAN, MAN, WAN and then इन सब में क्या डिफरेंस है उसे, ताकि आप इस कंसेप्ट को अच्छे से समझ पाएँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं MAN के मीनिंग से। computer networking, इस टर्म को मैंने LAN की वीडियो में अच्छे से आपको समझाया था, लेकिन यहाँ पर फिर भी आपको एक छोटा सा ओवरव्यू दे देता हूँ। जब भी आप दो या दो से ज़्यादा डिवाइस को कनेक्ट करते हैं डेटा को ट्रांसफ़र या एक्सेस करने के लिए, तो उसे computer networking कहते हैं। अब यहाँ पर MAN का मतलब है Metropolitan Area Network. ये एक तरह का computer network है जो metropolitan area और सिटी को कवर करता है, जिसमें ये मल्टीपल बिल्डिंग और Local Area Networks को कनेक्ट करता है। अब LAN में हमने क्या देखा था कि LAN एक बिल्डिंग में काम करता है या ऑफिस में, आपके घर में एक पर्टिकुलर जो एरिया होगा उसमें ये काम करेगा। MAN आपका पूरा एरिया या सिटी को कवर करता है, तो इसमें या तो मल्टीपल बिल्डिंग्स को या फिर मल्टीपल आपके जो LAN होंगे उन्हें कनेक्ट करेंगे, तो आपका बनेगा MAN. इस इमेज से आप ये अच्छे से क्लियर कर सकते हैं। यहाँ पर हमारे पास पांच LAN या फिर हम कह सकते हैं कि पांच बिल्डिंग हैं जो कि आपस में एक दूसरे को कनेक्ट कर रही हैं। तो जब ये आपस में कनेक्ट होंगी, डेटा या इन्फॉर्मेशन को शेयर करेगी, एक्सेस करेगी, तो ये बनेगा MAN. MAN network LAN network से बड़ा एरिया कवर करता है, लेकिन ये Wide Area Network से स्मॉलर होता है। Wide Area Network आपका पूरा कॉन्टिनेंट और पूरी कंट्रीज़ को, वर्ल्ड को कवर करता है। MAN का कॉमनली यूज़ किया जाता है businesses में, educational institutes में, गवर्नमेंट एजेंसीज में, ताकि एक सिटी या metropolitan area के अंदर वेरियस लोकेशंस को आपस में कनेक्ट किया जा सके। तो फिर से इस इमेज को हम देखते हैं। यहाँ पर क्या है, एक सिटी के अंदर मल्टीपल जो बिल्डिंग्स हैं इनको हम आपस में जब कनेक्ट कर देते हैं तो उसे हम कहते हैं MAN. नेक्स्ट है MAN के एडवांटेजेस। MAN LAN के कंपैरिजन में लार्जर एरिया कवर करता है, जिससे कि एक सिटी या metropolitan area के अंदर हम मल्टीपल सिटीज़ या बिल्डिंग को कनेक्ट कर सकते हैं। तो LAN में तो हम सिर्फ एक बिल्डिंग में ही इसे यूज़ कर सकते हैं। अगर हमें ज़्यादा एक्सपेंड करना है अपने एरिया को या नेटवर्क को, तो उसमें MAN हमारी हेल्प करता है। MAN Wide Area Network के मुकाबले में सेटअप और मेंटेन करने में लेस एक्सपेंसिव होते हैं, क्योंकि ये स्मॉलर एरिया को कवर करते हैं और इनमें लेस हार्डवेयर और केबलिंग की ज़रूरत होती है।
MAN high speed connectivity provide करता है, जिसकी हेल्प से आप हाई अमाउंट ऑफ डेटा को बड़े आराम से ट्रांसफ़र कर सकते हैं, जैसे कि आपकी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग या फिर फाइल शेयरिंग एक्सेट्रा। तो अगर आपको लार्ज अमाउंट में भी अपना डेटा शेयर करना है तो आप MAN की हेल्प से वो बड़े ईजिली वे में उसे शेयर कर सकते हैं। MAN को सेंट्रली मैनेज किया जा सकता है, जिससे कि काफ़ी ईजी हो जाता है कि हम रिसोर्सेज को बड़े आराम से मॉनिटर और कंट्रोल कर सकते हैं। तो जब हम रिसोर्सेज को मॉनिटर या कंट्रोल अच्छे से कर सकेंगे तो जो हमारी परफॉर्मेंस होगी वो भी ऑप्टिमल होगी। MAN को हम बड़े ईजिली स्केल अप या डाउन कर सकते हैं, डिपेंडिंग कि ऑर्गेनाइजेशन में क्या-क्या चेंजेस कर रहे हैं या होने वाले हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि अगर आपको अपने नेटवर्क को बढ़ाना है, पाँच बिल्डिंग है आपको छः बिल्डिंग तक लेके जाना है, या पाँच बिल्डिंग में से अब आपको सिर्फ चार बिल्डिंग तक ही अपने नेटवर्क को रखना है, तो आप काफ़ी ईजिली कर सकते हैं। नेक्स्ट हम देखेंगे MAN के डिसएडवांटेजेस। तो एडवांटेजेस में जैसा हमने देखा कि MAN wide area network के मुकाबले में Cost-Effective होता है, लेकिन फिर भी ये स्मॉलर ऑर्गेनाइजेशन के लिए सेटअप और मेंटेन करना एक्सपेंसिव हो जाता है। MAN को सेटअप और मैनेज करना काफ़ी कम्प्लेक्स हो जाता है जब इसमें मल्टीपल टेक्नोलॉजीज़ और प्रोटोकॉल्स का यूज़ किया जा रहा हो डिफरेंट नेटवर्क और डिवाइसेस को आपस में कनेक्ट करने के लिए। Man network सिक्योरिटी थ्रेट्स के लिए कई बार अनसेफ हो सकता है, जैसा कि हैकिंग, डेटा थेफ्ट और मालवेयर। पर्टिकुलरली ये तभी होता है जब आप अच्छे से सिक्योरिटी मेजर्स नहीं लेते हैं। MAN वैसे तो Local Area Network के मुकाबले में ज़्यादा एरिया को कवर करता है, लेकिन फिर भी WAN के मुकाबले में इसकी जो रीच है वो काफ़ी लिमिटेड होती है। तो ये एक डिसएडवांटेज है ऑर्गेनाइजेशन के लिए कि अगर उसे लार्जर geographical region को कवर करना है तो वो वहाँ पे कनेक्ट नहीं हो सकती है। MAN को लगातार मेंटेनेंस की ज़रूरत होती है ताकि वो ऑप्टिमल परफॉर्मेंस और रिलायबिलिटी को इंश्योर कर सके। तो ये था वीडियो MAN के बारे में। इसी तरह अगर आप LAN, WAN और इन सब में क्या डिफरेंस है ये जानना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है जिसे आप चेक कर सकते हैं।